हेलो फ्रेंड्स यदि आपने अभी तक मेरे चनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो आप इसे जरू सब्सक्राइब करें नमस्कार दोस्तो उम्मीद करती हूँ कि आप सभी स्वस्थ होंगे तो दोस्तो आज के इस वीडियो में मैं आप सभी के लिए एक और नया आयरवेदिक नुस्का लेकर आए हूँ यदि आपके मुह से दुरगंद आती है तो आप इसके लिए क्या उपाय अपना सकते हैं तो दोस्तो ऐसे में धनिया जो होता है वै आपके लिए फाइदेमंद ह होने वाला है क्योंकि धनिय का प्रयोग करने से जो मुह की दुरगंद होती है वै कम होती है आप यदि हरा धनिया या फिर सूखा धनिया चबाते हैं तो इससे मुह में दुरगंद जो है वै नहीं आती है मुह से और आप रोज एक चमच धनिया जो है आप इसे चबा सकते ह या फिर थोगली सी मात्रा में आप धनिया लेकर इसे चबाएं इसके साथी यदि आपने प्याज लह सुन यह सारी चीज़े खाई हैं जिनसे की कभी-कभी स्मेल आने लगती हैं आपके मुझसे तो आप इसके बाद हरा धनिया चबा सकते हैं या फिर हलका सच सूखा धनिया भी आप खा सकते हैं इससे भी आपकी दुरगंद जो है मुझकी वह नहीं आएगी तो दोस्तों यह थी चोटी सी जानकारी उमेद करती हूं आपको पसंद आई होगी ज़िए जानकारी आपको पसंद आई है तो आप इस वीडियो को लाइक कीजिए शेयर कीजिए और वैल इतरह के वीडियो को नोटिफिकेशन सबसे पहले आपके पास तक पहुंच सकें